ABP News Aapko Rakhe Aagey.
इस वक्त हमारे साथ प्रोफेसर विनय लाल जुड़ चुके हैं, जो कि हिस्ट्री के प्रोफेसर हैं, यूसीएलए में पढ़ाते हैं एशियन अमेरिकन स्टडीज, और आज जो किसानों का आंदोलन है और जो तस्वीरें आई हैं उस पर एक अलहदा विचार रखते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका प्रोफेसर लाल। मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि आज का दिन जब दुनिया हिंदुस्तान को उसके गौरवशाली इतिहास के लिए, उसके गणतंत्र के लिए देख रही होगी, तब हिंदुस्तान की सड़कों पर अराजकता फैलाते कुछ लोग नजर आ रहे हैं किसान आंदोलन के नाम पर। आ, आपने देखा ट्रैक्टर से पुलिस को दबोचने की कोशिश हो रही है, आपने देखा लाल किले की प्राचीर पर किस तरीके से तिरंगे की जगह कोई और झंडा फहराने की कोशिश हुई है। आप इससे क्या निकाल पाते हैं, क्या समझ पाते हैं? इसकी उम्मीद किसी ने नहीं की थी।
ठीक है, आप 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 जो आप आपने आप, आप जो कह रहे हैं एक प्रकार से ठीक बात कही आपने कि लोगों को आ, आ, कोई अंदाज़ा नहीं था कि आज के दिन में ये सब कुछ देखा जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से जो आप कह रहे हैं वो तो बिल्कुल ठीक बात है। जहाँ तक रही बात हिंसा की, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जहाँ तक हिंसा अगर हुआ है, कोई हिंसा हुआ है इसमें एक किसान की मौत हुई है, जहाँ तक अभी तक हमें जो पता चला है इस समय तक जो हिंसा हुआ है वो उस हिंसा के विरुद्ध मैं भी हूँ और और पूरा देश भी है, ठीक है। लेकिन इसके कहने के बाद कई बातें रह गई हैं। पहली बात यह है कि ये जो आंदोलन जो है, ये आंदोलन आज नहीं शुरू हुआ, कल नहीं शुरू हुआ, ये कई महीनों से ये आंदोलन चल रहा है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ, क्योंकि मैं हिंदुस्तान के इतिहास का प्रोफेसर 28 साल से तो हूँ और 40 साल से मैं ये चीज़ें पढ़ रहा हूँ, जहाँ तक मैं समझता हूँ उनकी जो मांगे हैं वो मांगे जो हैं वो बहुत सीरियस मांगे हैं और उनके ऊपर प्रभाव सोचना पड़ेगा, हमें काफ़ी सोच सोचना पड़ेगा कि ये मांगे किस किस प्रकार की हैं, क्यों इन्होंने ये मांगे करी हैं, और सर और ये मांगे जो हैं ये इसलिए हुई हैं क्योंकि सरकार ने तीन बिल पास किए थे, ठीक है। अब मैं उसके बारे में नहीं बात करना चाहता, मैं ये बात अब इस समय मैं सिर्फ ये बात करना चाहता हूँ कि आज जो हुआ है उसको केवल हम हिंसा की आंखों से देखेंगे या अहिंसा की आंखों से भी देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि कई
वो कैसे प्रोफेसर लाल,
हाँ जी,
वो वो कैसे देखेंगे? क्योंकि आज जो तस्वीरें आई है वो हिंसक तस्वीरें हैं, वो डरा देने वाली तस्वीरें हैं।
हाँ मैं हाँ हाँ तो मैं वही वही मैं वही समझाने वाला हूँ, ठीक है ना। देखिए, कुछ न्यूज़ चैनल्स में ये बताया गया है, मैं उनके नाम नहीं लूँगा, कुछ न्यूज़ चैनल्स में बताया गया है कि आज जो है वो टेरर का दिन है। जिस प्रकार से छः जनवरी को यूएसए में यूएस कैपिटल में हुआ था, उस उसके साथ जो है कई लोग कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक है, कि ये टेरर का दिन है और ये लोग जो हैं ये आतंकवादी हैं जो हिंदू जो जो आंदोलन में जो जुड़े हुए हैं।
हम्म।
और आपको पता है कि कुछ महीनों से सरकार की तरफ से ये कहा गया है कि इस आंदोलन के बीच में कई खालिस्तानी लोग हैं, ऐसे लोग हैं जो एंटी नेशनल हैं। मेरे ख्याल से ये बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। इसका कोई कोई एविडेंस नहीं है कि ये खालिस्तानी कैंपेन है और ये लोग बिल्कुल एंटी नेशनल नहीं हैं। अब आप मेरे से पूछ रहे हैं कि किस प्रकार से मैं इसको अहिंसा के साथ जोड़ सकता हूँ। पहली बात हमें ये सोचनी पड़ेगी कि गणतंत्र दिवस जो है वो संविधान, भारत के संविधान के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, क्योंकि 26 जनवरी ये दिन था जिस दिन ये संविधान जो है इफेक्ट में आया 1950 में।
हम्म।
1950 में संविधान, भारत के संविधान में क्या लिखा हुआ है? भारत के संविधान में लिखा हुआ है कि भारत के सब नागरिक जो हैं उनकी कुछ अधिकार हैं, कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं। फ्रीडम ऑफ स्पीच होती है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ असेंबली है, फ्रीडम ऑफ मीटिंग है, ठीक है, वगैरह। मेरे विचार से पिछले छह साल से इस सरकार ने दिखा दिया दिखा दिया है भारत को और सारी दुनिया को कि ये अधिकार जो है वो सिर्फ तोड़ना जानते हैं, रिस्पेक्ट करना नहीं जानते हैं। क्योंकि पिछले साल भी पिछले साल भी जब डेमोन्स्ट्रेशंस हुई थी एंटी सीएए, इस सरकार ने बहुत कोशिश करी थी उनको तोड़ने की और उनको बदनाम करने की।
ओके।
जहाँ जहाँ की जो शाहीन बाग में हुआ, जैसे जो जो शाहीन बाग की दादियां जिस जिसे कहते हैं, उन्होंने एक प्रदर्शन दिखाया था अहिंसा का जो बहुत बढ़िया है।
हम्म।
क्योंकि हमें सोचना पड़ेगा कि अहिंसा का भविष्य क्या है हमारे देश में।
हम्म।
महात्मा गांधी की शहीदत का दिन आने वाला है चार दिन में, तीस जनवरी में, ठीक है ना, तीस जनवरी को।
तीस जनवरी।
और और महात्मा गांधी की शहीदत जो है वो भी संविधान से जुड़ी है, क्योंकि उन्होंने अपनी जिंदगी ये संविधान में जो अधिकार जो दिए गए हैं लोगों को, उसके लिए उन्होंने ये ये जिंदगी सैक्रिफाइस की थी, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब आज आज क्या हुआ है इसमें इसमें अहिंसा का प्रदर्शन है, क्योंकि किसानों की तरफ से जो है वो ट्रैक्टर ले गए, उन वो ये दिखाना चाहते हैं कि ये गणतंत्र दिवस जो है ये एक नाटक नहीं है।
प्रोफेसर हम्म।
ये सिर्फ ये नहीं है कि भाई छब्बीस जनवरी को परेड कर दो और कुछ भाषण वाषण कर दें जो नेता वगैरह हैं देश के। भाई ये ये देश जो है ये सबका देश है, हम हमारे लोगों का देश है, ठीक है। और कई लोग कह रहे हैं कि देखिए आज जो है जवान का दिन होना चाहिए था, उनका अपमान हुआ है। आपको मैं याद दिलवाऊंगा कि 1965 में लाल बहादुर शास्त्री ने एक नारा दिया था देश को, जय जवान जय किसान।
जय जवान।
ज्यादातर जवान जो हैं वो किसान ही होते थे, वो अपने खेतों से आए हैं।
क्या?
लेकिन प्रोफेसर लाल, फिर ये ये ज़िम्मेदारी कौन लेगा? आज की इन हिंसा की तस्वीरों की ज़िम्मेदारी किसकी है? क्या उन 40 संगठनों की है, किसान संगठनों की, जिन्होंने कहा कि ट्रैक्टर रैली निकलेगी और वो बहुत शांतिपूर्ण तरीके से निकलेगी, या ये ज़िम्मेदारी किसी और की है?
देखिए, आज़ादी के समय में भी जब महात्मा गांधी ने बहुत सारे सत्याग्रह आंदोलन किए, उस समय भी जब बहुत डिसिप्लिन्ड मूवमेंट्स थे, उस समय भी हर आंदोलन में लोग थे जो बिछड़ जाते थे। अब इसमें हुआ क्या है कि कई किसान जो हैं वो वो अलग हो गए, बिछड़ गए, लेकिन अगर आप एक आंदोलन को पूरा आंदोलन की तरफ़ से देखें, द होल मूवमेंट, ये नहीं कि आपने एक छोटा सा हिस्सा देख लिया और उन्होंने वो लोग क्या कर रहे हैं, तो इस आंदोलन में हमने यही देखा है, एक तरीके से हम सिर्फ़ अहिंसा का प्रदर्शन नहीं है, मैं एक नई भाषा इसके बारे में जो है देना चाहता हूँ। सी देखिए, हर देश में क्या हो रहा है जो, और मैं इन देशों की बात कर रहा हूँ जहाँ जो नेता हैं वो ऑटोक्रेटिक रूलर्स हैं, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स है ट्रंप के नीचे, जैसे हिंदुस्तान है, जैसे हंगरी है, पोलैंड है, चाइना है, रशिया है। मैं इन सब देशों के बारे में, इन हर से सब देश में क्या हो रहा है कि एक प्रकार से लोग समझ गए हैं कि एक विरोध की क्या कहेंगे, वास्तुकला, ठीक है, आर्किटेक्चर ऑफ प्रोटेस्ट, एक नया आर्किटेक्चर ऑफ प्रोटेस्ट ये है कि हमें जो है ये सड़क पे जाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम सिर्फ नेता से बात करते रहें और ये सोचते रहें कि पार्लियामेंट या प्रेसिडेंट या हमारे जो एक्ट्स हैं, बिल्स हैं, इनसे हमें इंसाफ मिलेगा, वो नहीं होने वाला है।
हम्म।
ठीक है, वो नहीं होने वाला है। तो इसीलिए लोगों का विचार ये है और कि एक प्रकार से हमें देखना पड़ेगा कि आगे जब हम आगे की तरफ़ देखें कि हमारा भविष्य क्या होगा, उसमें अहिंसा का क्या क्या रोल है, ठीक है। और मेरा कहना ये है कि हाँ जी बताइए।
प्रोफेसर आप आप ये कह रहे हैं कि सरकार को जगाने के लिए अब आंदोलन का जो नया आर्किटेक्ट है वो ये है कि सड़कों पर आपको आना पड़ेगा, बंद कमरों में बातचीत और बैठक नहीं चलेगी।
सड़कों पे आना पड़ेगा और आपको दिखाना पड़ेगा कि आप में हिम्मत है और आप में यूनिटी है, ठीक है, और देश आपके साथ है।
हम्म।
अब ये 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 मामूली बात नहीं है कि ये किस, किसानों का आंदोलन है, क्योंकि किसान जो हैं वो किसान के बिना देश नहीं हो सकता है, ठीक है। कि, किसान जो है और पर, खास करके अगर आप हिंदुस्तान जैसे देश देखें जहाँ एग्रीकल्चर जो है has been the foundation of this society, ठीक है ना।
हम्म।
अगर आप किसानों के साथ बातचीत नहीं करेंगे और उनके मांग अच्छी प्रकार से नहीं सुनेंगे, उनको इज्जत नहीं देंगे, और मेरी तरफ, मेरे ख्याल से ठीक है सरकार कहेगी देखिए हमने तो बहुत बातचीत करी है, लेकिन बातचीत करने का सिर्फ ये नहीं होता कि नाटक करें आप बातचीत का दिखाने का, क्योंकि बातचीत में कोई कॉम्प्रोमाइज होता है। और मैंने ये नहीं देखा है अपनी सरकार की तरफ से, हिंदुस्तान की सरकार की तरफ से, कि ये सरकार जो है ये करने के लिए तैयार है।
हम्म।
ये
प्रोफेसर लाल, तो क्या ये कॉम्प्रोमाइज नहीं है कि वो कह रहे हैं हम दो साल के लिए कानून रद्द कर देंगे, हम एक कमेटी का गठन करेंगे, कुछ कदम हम आगे बढ़ते हैं, क्लॉज बाय क्लॉज चलिए डिस्कशन करते हैं। आपको लगता है कि ये महज नाटक है और कुछ भी नहीं है, कई बातें हैं बस?
आप, आप मुझे बताइए कि पिछले साल, पिछले छह साल में किस प्रकार के कॉम्प्रोमाइज इस सरकार ने किए हैं? सीए में क्या कॉम्प्रोमाइज किया है? एनआरसी में हर सारे देश में लोग सड़कों पे गए, क्या किया?
हम्म।
नहीं। इस इस सरकार का इतिहास इस प्रकार का है कि उससे ऐसा नहीं मालूम होता है कि ये सरकार जो है ये किसी की बात सुनने के लिए तैयार है। लेकिन सिर्फ बात सिर्फ ये नहीं रही, अगर सुनने के लिए तैयार भी हो, मैं तो ये कह रहा हूँ कि हमें और कुछ सोचना पड़ेगा, हमें ये सोचना पड़ेगा।
हम्म।
देखिए, तभी मैं 30 जनवरी का भी जिक्र कर रहा हूँ, क्योंकि 30 जनवरी को मोहनदास करमचंद गांधी का शहीदत का दिन है, ठीक है ना। हमें ये सोचना पड़ेगा कि अब अहिंसा क्या क्या भविष्य है, क्योंकि क्या
प्रोफेसर लाल, हाँ, आप ये कह रहे हैं कि 30 जनवरी भी बहुत महत्वपूर्ण तारीख है, आप किसी तरफ इशारा करने की कोशिश कर रहे हैं और बार-बार अहिंसा का जिक्र कर रहे हैं, पर आज का दिन अगर देखा जाएगा, आप तस्वीरों में देखिए, आप सड़कों पर उतरिए, अहिंसक लोग कम और हिंसक तत्व इसमें ज्यादा दिख रहे हैं।
या
इससे आपको क्या लगता है कि इस आंदोलन के भविष्य पर किसी तरह का कोई खतरा नहीं मंडराएगा? ये बहुत बड़ा डेंट नहीं होगा?
देखिए, कॉलोनियल समय के कॉलोनियल पीरियड अगर आप देखेंगे ना, उसमें जब आंदोलन हुए थे तो उस प्रकार की उस समय की जो सरकार थी वो क्या करती थी कि जहां कुछ झगड़ा हो वो सिर्फ वो दिखाएगी या उसके बारे में बातचीत करेंगे, सिर्फ उसके बारे में। उनका आप कमेटी रिपोर्ट्स पढ़ेंगे तो वो कहेंगे देखिए यहाँ ये हुआ। अरे भाई, आंदोलन में पांच लोग, पांच लाख लोग हैं, दस लाख लोग हैं, बीस लाख लोग हैं। अब टीवी न्यूज जो है वो तो सिर्फ कैमरा वहीं रहेगा ना कि जहां वो झंडा ऊपर झंडा उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं वहां वहां जाएगा कैमरा आपका, या कैमरा आपका जाएगा कि ट्रैक्टर जो है अगर किसी के ऊपर चला गया।
लेकिन मैं इसीलिए कह रहा हूं कि ये आंदोलन जो है, इसका, इस आंदोलन को आपको पिछले तीन चार महीने से जो हो रहा है और किस प्रकार से आंदोलन हो रहा है, वो बॉर्डर में आए, इतनी सर्दी में हजारों लाखों लोग आए हुए हैं, सरकार ने क्या किया उनके लिए, मैं ये पूछना चाहता हूं। आप मुझे बताइए उन उनके लिए क्या, अगर, अगर सरकार को वाकई इसमें इंटरेस्ट है तो उन्होंने क्या किया?
प्रोफेसर लाल।
उन्होंने कोई उनके लिए अरेंजमेंट किया? क्योंकि इनका अधिकार है इन लोगों का प्रोटेस्ट और किस प्रकार से की जाए।
हम्म।
आप घर में बैठे रहें और बस कहते रहें कि हाँ सब ठीक है, तो फिर प्रोटेस्ट कहाँ से आएगा, आंदोलन कहाँ से शुरू होगा?
प्रोफेसर लाल, आप इन लोगों के बारे में क्या कहेंगे? क्योंकि मैं ये समझने की कोशिश कर रही हूँ, आप ये कह रहे हैं एक बड़ा आंदोलन है और उसमें कुछ लोग अलग हो जाते हैं, कुछ लोग जुदा हो जाते हैं, बड़े पिछले आंदोलनों में भी ये देखा गया है, लेकिन ये लोग कौन है जो इस तरीके से अराजकता फैलाने की कोशिश कर रहे हैं या हिंसा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं?
हाँ
क्योंकि आप बेबाकी से स्टडी भी करते हैं और अपनी बातों को रखते भी हैं। कौन है ये लोग जो आ, जो पूरा का पूरा आ, जो फोकस है उसको दूसरी तरफ शिफ्ट करने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, ये, ये आज अब अभी जो हुआ है उसके बारे में अभी तो कहना बहुत मुश्किल होगा कि एग्जैक्टली कौन थे जिन्होंने ये बैरिकेड्स तोड़े, क्योंकि अभी इस समय तो ना आपको मालूम है ना मुझे मालूम है, ठीक है ना। ये तो कुछ कुछ दिन तक पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या हुआ, ठीक है। लेकिन मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि आप मेरे से बार बार ये पूछ रहे हैं कि देखिए लोगों को दिख रहा है, आज जो दिख रहा है उनको ये दिख रहा है कि हिंसा हुई है वहां, ठीक है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि हाँ ठीक है, हिंसा के विरोध सबको होना चाहिए और मैं बिल्कुल अपोज्ड हूं, ठीक है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि हम जो देख रहे हैं वो हम सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा देख रहे हैं एक बहुत बड़े आंदोलन का। और ये आंदोलन का इतिहास अगर आप देखेंगे जो पिछले तीन चार महीने से है, उससे ये मालूम होता है कि किसानों ने बराबर कोशिश करी है और पूरी तरीके से अहिंसा के साथ।
हम्म। हम्म। ओके प्रोफेसर लाल, 30 जनवरी का बार बार आप जिक्र कर रहे हैं, क्या आप इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि किसानों को अभी रुकना नहीं है, 30 जनवरी को भी कुछ ऐसा ही ट्रैक्टर रैली या किसी आंदोलन में शरीक होना चाहिए, क्या आप ये कह रहे हैं?
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल नहीं कह रही है, नहीं नहीं, मैं ये तो नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि क्योंकि मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि 30 जनवरी में गांधी, महात्मा गांधी का शहीदत हुआ, अब शहीद जो हुआ उसको जो है एक प्रकार से संविधान के साथ उसका जो मतलब है उसको संविधान के साथ जोड़ा जाना चाहिए, क्योंकि महात्मा गांधी के कारण ही हम सोच सकते थे कि हमें हमारे पास क्या अधिकार हैं और क्या अधिकार हर इंसान को होने चाहिए हैं, खास करके एक देश में जो गणतंत्र है, जो रिपब्लिक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
रिपब्लिक का मतलब ही तो समझना चाहिए ना हमें।
हम्म, हम्म।
रिपब्लिक का मतलब समझना चाहिए। रिपब्लिक का मतलब यही होता है, क्योंकि रिपब्लिक जो है वो एक प्रकार की पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है जो फर्क है, और रिपब्लिक में लोगों का जो अधिकार है वो सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे महत्वपूर्ण है, ठीक है।
हम्म। और इसीलिए हमें, आप कह रहे हैं कि 30 जनवरी को हमें ध्यान रखना होगा महात्मा गांधी की शहादत और फिर उस शहादत को संविधान में मिले अधिकारों से जोड़ते हुए। प्रोफेसर लाल, कुछ आखिरी में सवाल पूछना चाह रही हूँ और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर उसके क्विक आंसर्स, अब जो सवाल जहन में आता है कि आगे आप इसका क्या भविष्य देख रहे हैं किसान आंदोलन का?
इस आंदोलन का ये ये तो ये तो कहना बहुत मुश्किल है, लेकिन मेरे ख्याल से देखिए ये, किसान का ये ये आंदोलन जो है ये चल ये चलता रहेगा। अब ये अब अब आप ये भी कह सकते हैं कि एक प्रकार से सरकार ने, अगर आपने ये सवाल पूछा, एक प्रकार से ये कह सकते हैं कि सरकार को उम्मीद थी कि ये लोग करेंगे कुछ और इस और इसी कारण सारा देश इनके खिलाफ हो जाएगा। सरकार की ये सोच जरूर रही होगी, क्योंकि ये सरकार ऐसी सोचती है, सिर्फ ये वाली सरकार नहीं सोचती है, सब सरकार इस प्रकार से सोचती है, ठीक है।
हम्म।
ये दिस इज कॉल्ड politics, ये राजनीति यही होती है। तो कई लोग सरकार में जरूर हैं, वो सोच रहे हैं कि यार ये जो हुआ है बहुत बढ़िया हुआ है, क्योंकि अब जो है इनका जो आंदोलन है ये बदनाम हो गया।
हम्म।
लेकिन मेरे ख्याल से उनका सोचना ये गलत है, क्योंकि कई लोग जरूर कहेंगे, कई लोग जरूर कहेंगे कि ये जो हुआ है जो ठीक नहीं हुआ है, लेकिन कई लोग ये भी सोचेंगे कि यार ये किसान जो हैं तीन चार महीने से बॉर्डर पे हैं, इतनी सर्दी में किस प्रकार से इन लोगों ने अपनी मांग आगे करी है।
ओके, प्रोफेसर हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर लाल हमारे साथ जुड़ने के लिए और बहुत डिटेल में अपनी आ, बातों को और अपनी सोच को आगे रखने के लिए। आ, एक बार फिर से गणतंत्र दिवस की आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। Thank you sir.
आपको भी धन्यवाद।
ABP News Aapko Rakhe Aagey.